Friends, you all are welcome at VECTOR EDUCATORS. मैं आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वाति राठौर स्वागत करती हूँ आप सभी का आप सभी के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म VECTOR EDUCATORS पर। और आज इस वीडियो में हम एरर डिटेक्शन सीखेंगे कि एरर को कैसे डिटेक्ट करें और उसको कैसे करेक्ट करेंगे, ये चीज़ भी मैं आपको बताऊंगी। ये एरर डिटेक्शन का पार्ट फोर है। पार्ट वन, टू और पार्ट थ्री तो कल ही बनाया है मैंने आपके लिए। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो देख लीजिए। ऐसे तो I hope कि आपने वीडियो देख ही लिए होंगे। तो अब बिना टाइम वेस्ट किए हुए हम अपना एरर डिटेक्शन का पार्ट फोर स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, the two first to arrive were the lucky recipients of a surprise gift. अब इस सेंटेंस में एरर ढूंढने से पहले मैं आपको एक रूल बताना चाहती हूँ। देखिए, रूल बोलता है कि जब भी हम न्यूमरल एडजेक्टिव की बात करेंगे, न्यूमरल एडजेक्टिव मतलब जो नंबर को डिनोट करे, one two three four, first second third fourth, इन सबको हम लोग बोलेंगे न्यूमरल, जो नंबर के बारे में बताए। ये न्यूमरल एडजेक्टिव दो टाइप के होते हैं, एक होता है कार्डिनल एडजेक्टिव और दूसरा होता है हमारा ऑर्डिनल एडजेक्टिव। ठीक है, ऑर्डिनल मतलब first second third fourth and so on, मतलब जो ऑर्डर को बताए, फर्स्ट सेकंड थर्ड ये ऑर्डर होता है, तो जो ऑर्डर को बताए वो ऑर्डिनल एडजेक्टिव। फिर कार्डिनल एडजेक्टिव देखते हैं। कार्डिनल एडजेक्टिव मतलब वन टू थ्री फोर, इन सबको हम लोग बोलते हैं कार्डिनल। ठीक है, तो होप कार्डिनल ऑर्डिनल ये डिफरेंस क्लियर है और न्यूमरल एडजेक्टिव का ये क्लासिफिकेशन जो बेसिक्स है ये मैंने आपको बताया। अब देखिए, सेंटेंस में जब भी ये कार्डिनल एडजेक्टिव या फिर ऑर्डिनल एडजेक्टिव एक साथ यूज हो जाएंगे तो इनको यूज करने का सीक्वेंस क्या होगा, मतलब किसको पहली प्रेफरेंस देंगे। अगर सेंटेंस में दोनों साथ में यूज हो जाते हैं तो पहले आ जाएगा ऑर्डिनल एडजेक्टिव और बाद में आएगा कार्डिनल एडजेक्टिव। ठीक है, ये प्रेफरेंस रहेगी। इस स्ट्रक्चर को याद कर सकते हैं आप कि पहले ऑर्डिनल बाद में कार्डिनल। अब इस सेंटेंस में देखिए, यहाँ पे लिखा है टू फर्स्ट। अब ये जो टू है ना, ये टू हमारा कार्डिनल एडजेक्टिव है। मतलब हमने क्या किया, हमने कार्डिनल एडजेक्टिव को पहले लिख दिया और ऑर्डिनल को बाद में लिख दिया। तो गलती जो है, एरर जो है वो पार्ट ए में ही है। यहाँ पे the to first नहीं आना चाहिए, the first to आना चाहिए। होप आपको रूल क्लियर है, एरर भी क्लियर है और उसका करेक्शन भी क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है there is not many traffic along the street where I live. अब यहाँ पे एरर ढूंढेंगे उससे पहले एक दूसरा रूल देखिए। जब भी हम बात करते हैं काउंटेबल नाउन की, countable noun means which can be counted, जिनको हम काउंट कर सकते हैं कि वन पेन टू पेन, ठीक है, तो जिनको काउंट कर सके वो हो जाते हैं हमारे काउंटेबल नाउन। अब काउंटेबल नाउन जब भी आएगा तो उसके आगे हम लोग एडजेक्टिव मैनी यूज करते हैं। ठीक है, और जब भी बात आती है अनकाउंटेबल नाउन की, मतलब which can not be counted, उसके आगे हम लोग एडजेक्टिव मच लिखते हैं।
ठीक है, तो ये मैनी और मच का खेल है इस क्वेश्चन में। अब एरर देखिए, मैं बता दूंगी आपको, एरर है यहाँ पे पार्ट ए में, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है मैनी ट्रैफिक, और आप सभी जानते हैं कि ये जो ट्रैफिक होता है ये ट्रैफिक हमारा अनकाउंटेबल नाउन होता है, क्योंकि ट्रैफिक को हम काउंट कर पाते हैं क्या? एक ट्रैफिक है, दो ट्रैफिक है, नहीं, हम तो बोलते हैं बहुत ट्रैफिक है या कम ट्रैफिक है, मतलब कि जिसको हम काउंट नहीं कर सकते वो अनकाउंटेबल हो गया। तो ये ट्रैफिक हमारा अनकाउंटेबल नाउन है, और रूल बोलता है कि अनकाउंटेबल नाउन जो होता है उसके आगे हम यूज़ करते हैं मच। तो यहाँ पे मैनी नहीं आएगा, यहाँ पे मैनी की जगह आना चाहिए मच। होप आपको ये रूल भी क्लियर है और ये एरर भी क्लियर है कि एरर हो जाएगा पार्ट ए में, करेक्शन क्या होगा वो भी मैंने आपको बता दिया। Next question is of the two great cities the former is biggest. ठीक है, जो दो सिटीज़ है, दो सिटीज़ का कंपैरिजन हो रहा है और बताया जा रहा है कि जो पहले वाली सिटी है वो बड़ी है। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एरर हो जाएगा पार्ट सी में। अब वो एरर क्यों हो जाएगा वो मैं आपको बताऊंगी। यहाँ पे बात हो रही है दो ग्रेट सिटीज़ की, ठीक है, यहाँ पे बात हो रही है दो की, और दो के बीच में हो रहा है कंपैरिजन। ठीक है, दो के बीच में हो रहा है कंपैरिजन। अब जब भी कंपैरिजन होता है तो हम यूज़ करते हैं कंपैरेटिव डिग्री। ठीक है, जैसे कि सबसे इजी एग्जांपल मैं अगर आपको दूँ तो गुड बेटर बेस्ट, तो जो गुड हो गया वो हो जाएगा हमारा पॉजिटिव डिग्री, बेटर हो गया वो हो जाएगा हमारा कंपैरेटिव डिग्री, और बेस्ट हो जाएगा हमारा सुपरलेटिव डिग्री। ये डिग्री का वीडियो भी मैंने आपको बना के दिया है, नाउन का जो पार्ट है उसमें ये सारी बेसिक चीज़ें मैंने कवर कर दी है। वीडियो देखा होगा तो यहाँ पे दिक्कत नहीं होगी, वीडियो नहीं देखा है तो शायद दिक्कत हो सकती है, इसलिए वीडियो ज़रूर देख लेना एक बार वो वाला। ठीक है, अब यहाँ पे जब भी हम कंपैरिजन करते हैं दो के बीच में तब हम हमेशा कंपैरेटिव डिग्री यूज़ करते हैं, लेकिन यहाँ पे तो हमने सुपरलेटिव डिग्री यूज़ कर ली है, बिगेस्ट जो है ये सुपरलेटिव डिग्री है, तो एरर बस सी पार्ट में ही है। यहाँ पे बिगेस्ट नहीं आना चाहिए, यहाँ पे आना चाहिए बिगर। होप आपको ये रूल क्लियर है और इसमें क्या एरर है ये चीज़ भी क्लियर है। Next question is Krishna ran to the nearing grocery store to buy biscuits as his parents were expecting guest. ठीक है, कृष्णा नाम का कोई लड़का है, उसके घर पे गेस्ट आ रहे हैं, तो वो इसलिए शॉप पे गया, ग्रॉसरी स्टोर पे गया ताकि वो बिस्किट वगैरह खरीद के ला सके। जब गेस्ट आते हैं तो उनको हम लोग स्नैक्स वगैरह सर्व करते हैं ना, इसीलिए वो कृष्णा गया है बिस्किट लेने। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एरर हो जाएगा पार्ट बी में। अब वो एरर क्या होगा, यहाँ पे जो ग्रोसरी स्टोर है ये हमारा नाउन है, ठीक है, और नाउन के आगे जो भी चीज़ आती है जो उस नाउन को क्वालिफाई कर जाए उसको हम एडजेक्टिव बोलते हैं। तो इस हिसाब से तो इस नाउन के आगे ये नियरिंग आ रहा है और ये नियरिंग एडजेक्टिव होना चाहिए, लेकिन ये एडजेक्टिव नहीं है। ध्यान से देखिए, ये जो नियरिंग है ये नियर वर्ब का, ये नियर वर्ब है और इस वर्ब का आईएनजी फॉर्म है, ठीक है, मतलब ये वर्ब का आईएनजी फॉर्म है, ये एडजेक्टिव नहीं है। तो यहाँ पे एडजेक्टिव क्या आना चाहिए, यहाँ पे एडजेक्टिव आना चाहिए नियर बाई।
ठीक है, तो यहाँ पे नियरिंग नहीं आना चाहिए, यहाँ पे नियर बाई एडजेक्टिव आना चाहिए। होप आपको ये क्वेश्चन भी क्लियर है, एरर क्या है ये चीज़ भी क्लियर है। एरर यहाँ पे पार्ट बी में हो जाएगा। नियरिंग जो है ये वर्ब का आईएनजी फॉर्म है, यहाँ पे नियरिंग जो है एडजेक्टिव नहीं है, इसलिए यहाँ पे हमको एडजेक्टिव लगाना होगा near by. Next question is 2 lakh of people attended the meeting held in parade ground. अब यहाँ पे क्या चीज़ हो जाएगी, देखिए पहले तो मैं बता दूं कि यहाँ पे जो एरर है वो एरर पार्ट ए में है। अब उस एरर को निकालने के लिए रूल समझिए। जब भी हम बात करेंगे न्यूमरल एडजेक्टिव की, अब न्यूमरल एडजेक्टिव मैंने आपको फर्स्ट क्वेश्चन में बताया कि क्या होता है न्यूमरल एडजेक्टिव, मतलब जो नंबर को डिनोट करे, ठीक है। तो जब भी हम डेफिनेट न्यूमरल एडजेक्टिव की बात करेंगे, डेफिनेट मीन्स जो फिक्स है, जैसे कि मैंने अगर बोल दिया 2 लाख पीपल, 100, uh, मैन, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे डेफिनेट बात हो रही है ना कि 2 लाख है या फिर 100 है, यहाँ पे डेफिनेट बात हो रही है, डेफिनेट फिगर आपको दिया हुआ है 2 3 4 ऐसे, ठीक है, उनको बोलेंगे डेफिनेट न्यूमरल एडजेक्टिव। तो डेफिनेट न्यूमरल एडजेक्टिव है, इनके साथ कभी भी हम ऑफ को यूज़ नहीं करेंगे। इतनी चीज़ हमेशा याद रखना कि जो डेफिनेट न्यूमरल एडजेक्टिव है उनके साथ कभी भी ऑफ यूज़ नहीं करेंगे। लेकिन जब इनडेफिनेट न्यूमरल एडजेक्टिव आ जाएंगे उनके साथ हम ऑफ को यूज़ करेंगे। जैसे कि लैक्स ऑफ पीपल, अब अगर मैंने बोला है लैक्स ऑफ पीपल तो यहाँ पे कितने लाख पीपल, 2 लाख है, 3 लाख है, कितने लाख है हमें नहीं पता, हमने बोला लाखों लोग, ठीक है, तो ये लाखों मैंने बोल दिया तो ये लाखों कितने भी हो सकते हैं, 2 लाख 4 लाख कितने भी हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैंने फिक्स करके नहीं बोला है ना, इसलिए ये हो जाएगा इनडेफिनेट न्यूमरल एडजेक्टिव। तो जब इनडेफिनेट न्यूमरल एडजेक्टिव आता है ना फ्रेंड्स, तभी हम ऑफ यूज़ करते हैं, डेफिनेट न्यूमरल एडजेक्टिव के साथ हम ऑफ यूज़ नहीं करते। अब आप समझ गए होंगे कि ए पार्ट में क्यों एरर है। यहाँ पे लिखा है 2 लाख ऑफ पीपल। अब देखिए यहाँ पे ये डेफिनेट न्यूमरल एडजेक्टिव हो गया ना, 2 लाख, मैंने जब 2 लाख बोला मतलब ये डेफिनेट हो गया। अब मैंने क्या बोला, डेफिनेट के साथ हम कभी भी ऑफ यूज़ नहीं करते, लेकिन यहाँ तो ऑफ यूज़ किया गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे तो ये ऑफ यूज़ किया गया है, इसलिए जो एरर हो जाएगा वो पार्ट ए में ही हो जाएगा। यहाँ पे ऑफ डिलीट करना है हमें, यहाँ पे जो सही स्ट्रक्चर हो जाएगा सेंटेंस का वो हो जाएगा 2 लाख पीपल। यहाँ से ऑफ जो है इस ऑफ को हम लोग हटा देंगे, ठीक है, इस ऑफ को यहाँ से हटा देंगे तो सही, अ, जो स्ट्रक्चर हो जाएगा वो हो जाएगा 2 लाख पीपल। होप आपको ये क्वेश्चन भी क्लियर है। तो फ्रेंड्स ये मैंने आज एरर के कुछ क्वेश्चंस आपके साथ डिस्कस किए हैं। ये सारे जो क्वेश्चन थे ये सारे एडजेक्टिव बेस्ड क्वेश्चंस थे, ठीक है, कि एडजेक्टिव के बे-, ऊपर से कैसे कैसे क्वेश्चंस हमें मिल जाते हैं एग्जाम में। तो होप आपको वीडियो समझ आया होगा, सारे एरर समझ आए होंगे कि किस पार्ट में एरर है, उनका करेक्शन कैसे करना है, कौन सा रूल लगा के। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, मैक्सिमम फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ शेयर कीजिए और ऐसे ही हमें सपोर्ट करते रहिए, क्योंकि आपका सपोर्ट हमें बहुत मोटिवेट करता है। Thank you so much, wish you all the best.